Hello everyone, welcome to learn with shaifali। तो आज हम ULike का सैम्पल पेपर करने वाले हैं क्लास टेंथ का। इसमें हम सेक्शन ए के क्वेश्चन नंबर वन टू थर्टीन तक इस वीडियो में करेंगे। हम ज़्यादा बड़ी नहीं करेंगे, ऐसे पार्ट पार्ट आपके आते रहेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपका the H C F of two numbers. इन दोनों नंबर्स का आपको एच सी एफ गिवन है। कौन से कौन से नंबर है? Fifty four and eighty one. H C F है twenty seven. The LCM of these two given numbers is, तो आपको क्या बताना है? एच सी एफ बताना है। तो हम कैसे निकाल सकते हैं? अब आपको एक चीज़ पता होगी कि H C F into L C M करोगे तो क्या आएगा? प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स। क्या होगा? प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर। इसकी हेल्प से हम क्या निकाल सकते हैं? एलसीएम निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं हम? एच सी एफ। आपको एच सी एफ पता है कि क्या है? ट्वेंटी सेवन है। हमें एलसीएम नहीं पता है, एलसीएम लिख देती हूँ इसके। प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स, कौन से टू नंबर्स? फिफ्टी फोर एंड एटी वन। तो प्रोडक्ट मतलब होता है इनटू, तो फिफ्टी फोर इंटू एटी वन, ठीक है। इतना क्लियर होता जा रहा है। एटी वन, अब इनको क्या करेंगे हम? इनटू कर दिएंगे। तो मैं एलसीएम को बाहर ले लेती हूँ। LCM is is equals to fifty four into eighty one upon में चला जाएगा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। इतना क्लियर है। अब आप इसको कट भी कर सकते हो, जैसे थ्री नाइन ज़ा होता है और ये होता है आपका ट्वेंटी सेवन ज़ा, ठीक है। फिर से आप थ्री से कट कर सकते हो, थ्री थ्री ज़ा और थ्री नाइन ज़ा, फिर थ्री थ्री ज़ा, तो ये क्या हो जाता है? Fifty four into three last में आ जाता है, ठीक है। तो अब आपका आंसर आ चुका है दैट इज वन सिक्सटी टू। ये आपका एलसीएम आ चुका है। तो ऑप्शंस में देखो forty five, nine, thirty six, one sixty two, तो वन सिक्सटी टू क्या हो जाता है आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाता है, ठीक है। बहुत ईजी एमसीक्यू था। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपको क्या गिवन है कि for what value of K the equation, आपको इक्वेशन दे रखी है, आपको के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है हैज इक्वल रूट्स। तो के की वैल्यू हम कैसे फाइंड आउट करेंगे? अब ये वाला तो आपको दिख ही रहा है, अब ये आपको किस फॉर्म में दिख रहा है? ए एक्स का square plus B plus B x plus C is equals to zero. ये आपको इस फॉर्म में दिख रही है ये वाली इक्वेशन, नाइन एक्स का square plus six K x plus four is is equals to zero, आपको इस फॉर्म में नजर आ रही है। तो इसके अकॉर्डिंग ए क्या हो जाता है आपका? ए हो जाता है आपका नाइन, बी हो जाता है आपका सिक्स, ठीक है, बी हो जाता है सिक्स और सी आपका हो जाता है फोर, ठीक है। सबकी वैल्यूज हमें पता है। अब इसमें बोला गया है कि since the given सो, इसमें ये बोला गया ना has a equal roots equal roots है तो दैट मीन्स डी जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? ज़ीरो के इक्वल हो जाएगा। तो दैट मीन्स हम क्या इसके अंदर करेंगे कि बी का square minus four A C is is equals to zero ये मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि ये कहाँ से आया। आपने चैप्टर अच्छे से पढ़ा होगा तो आपको ये बहुत अच्छे से क्लियर होगा। ठीक है, आगे हम इसको फर्दर आगे सॉल्व करते हैं। बी क्या है आपका सिक्स के लिखूँगी मैं सिक्स के का square minus four into A क्या है नाइन इंटू सी क्या है आपका four is is equals to zero. इसको फर्दर सॉल्व कर लो तो सिक्स का स्क्वायर क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स के का square minus nine into four करोगे thirty six into four is is equals to zero. ठीक है, थर्टी सिक्स के का स्क्वायर माइनस इनको फिर से इंटू कर दो तो ये आपका आ जाएगा वन फोर फोर, ठीक है, वन फोर फोर आ जाएगा आपका। ठीक है जी, अब इस ज़ीरो को हम यहाँ लिया है तो ये इक्वल्स टू बन गया। ठीक है, अगर मैं इसको इधर लिया आई तो ये प्लस में आके ये क्या हो गया, इक्वल हो गया। ठीक है, तो फिर के का square is equals to one four four upon thirty six. ठीक है, अपॉन में चला जाएगा थर्टी सिक्स, इसको फिर से कट कर दो तो थर्टी सिक्स फोर हो जाएगा वन फोर फोर। तो आपका के का स्क्वायर क्या आ जाता है फोर, और के का जो स्क्वायर लगा हुआ है मैं प्लस भी बोलती हूँ और माइनस भी बोलती हूँ टू, क्योंकि स्क्वायर लगा हुआ है हमारा। ठीक है, रूट कर दिया ना मैंने। तो इसमें क्या हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है टू और नेगेटिव भी हो सकता है। तो ऑप्शन देख लेते हैं, k is equals to two, k minus two, k zero, both A and B. तो पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है, तो इसीलिए हमारा डी ऑप्शन क्या हो जाता है, करेक्ट हो जाता है। ठीक है, इतना क्लियर है। आई होप आपको ये दोनों क्वेश्चन बहुत अच्छे से क्लियर हो रहे होंगे। चलिए अब हम देख लेते हैं थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन क्या है हमारा, A quadrilateral polynomial, the sum and the product of, of whose zeros are 1 upon 4 and minus 1 respectively. अब क्या बोला गया है, सम बोला गया है किसका, वन अपॉन फोर का, और प्रोडक्ट बोल रखा है माइनस वन का। ठीक है, ऑफ द जीरोस। तो आप ऐसे करके यहाँ पे लिख सकते हो कि sum of zeros, sum of zeros is equals to one upon four and product of zeros, ऐसे क्वेश्चन आप शुरू शुरू करोगे, product of zeros is is equals to minus one. ठीक है, इतना क्लियर है। अब आपको एक चीज़ और पता है, इसमें क्वाड्रिलेटरल पॉलिनोमियल बोला गया है, तो सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस का क्या मतलब है। एक एक इक्वेशन सामने आ जाती है कि क्वाड्रिलेटरल पॉलिनोमियल का क्या मतलब होता है, एक्स का स्क्वायर माइनस ब्रैकेट में sum of zeros X plus product of zeros ये आ जाता है। अब इन दोनों वैल्यूज़ को, इसको और इसको, इसमें क्या करेंगे हम? सब्सिट्यूट करेंगे। तो क्या आ जाता है आपका? ये आपका आ जाएगा x का square minus one upon four bracket में x प्लस प्रोडक्ट में आ जाएगा आपका माइनस वन। ठीक है, इसको फर्दर हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा, इसको इससे इंटू करेंगे फोर एक्स का स्क्वायर माइनस एक्स, ये वन चला गया ना, माइनस एक्स और फिर से माइनस, इसको इससे भी तो इंटू करोगे फोर, अपॉन में चला जाएगा फोर। ठीक है, ये वैल्यू आपकी आ चुकी है। अब आप ऑप्शंस में देखो सबसे पहले कि क्या आ सकता है इसका। इसका एक चीज़ और आ सकती है कि आप इस फोर को क्या कर सकते हो, अलग कर दो। फोर को जब आप अलग करोगे, यहाँ पे देखो ज़रा, फोर को अलग कर दो, ये हो गया वन अपॉन फोर। अब देखो यहाँ पे क्या क्या चीज़ें बच गई, फोर एक्स का square minus x minus four, तो आपका आंसर क्या बन जाता है, ये बन जाता है। अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस मैं बता रही हूँ, ये भी करेक्ट है और ये भी करेक्ट है। ऑप्शंस के अकॉर्डिंग देख सकते हो आप, यहाँ पे लिखा होगा आपका, तो इसके अंदर जो है वो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाता है, इसमें आपका ए ऑप्शन जो है वो क्या हो जाता है, करेक्ट हो जाता है। ठीक है, इतना क्लियर है। फोर्थ क्वेश्चन है हमारा graphically the pair of equations. अब आपको दो इक्वेशंस दे रखे हैं, represent two lines which are. अब आपको इन दोनों इक्वेशंस की हेल्प से आपको ये बताना है कि इंटरसेक्ट करते हैं दोनों एक ही पॉइंट पर, या फिर टू पॉइंट्स पर इंटरसेक्ट करते हैं, या कोइंसिडेंट होता है, या फिर पैरेलल होती है। तो आपको ये सब बताना है। सिंपली आपको ग्राफिकली करने की ज़रूरत नहीं है इसके अंदर, आप सिंपली ऐसे भी कर सकते हो। जैसे ये इक्वेशन है, आपको कौन सी फॉर्म में इक्वेशन दिख रही है, ये आपकी हो जाती है A one x plus B y, B one y plus C is is equals to zero. ऐसे ही इसे बोलती हूँ A two x plus B y plus C is is equals to zero. यहाँ पे टू लिख दो, ठीक है। ये इस फॉर्म में आपको नजर आ रही है। अब सिंपली आपको क्या करना है, इसे नीचे ऐसे करके अपॉन में करके लिखना है। जैसे ए वन जो क्या है आपका सिक्स अपॉन ए क्या था टू, ये आपका ए वन था, ये ए टू था, राइट, is is equals to अब बी वन और बी टू आपको बताना है, वो क्या है आपका माइनस थ्री माइनस वन, ठीक है। C one and C two क्या है आपका टेन और नाइन, ठीक है। अब आप इसमें देखो कौन कौन सी चीज़ें कट हो सकती है, ये मैं थ्री से कर देती हूँ तो ये पॉजिटिव नेगेटिव, ये भी क्या हो सकता है, माइनस से माइनस कट हो गया, तो ये क्या आ गया three is is equals to three is equals to ten upon nine. तो ये जो है वो इक्वल नहीं है तीनों। तो इससे आपको ये चीज़ पता चलती है कि एक तो ये इनकन्सिस्टेंट है, ये क्या है इनकन्सिस्टेंट है, और ये कैसे ग्राफ पे शो होंगे, ये पैरेलल शो होंगे। जब भी आपका दो जो है वो आ, सेम होते हैं और एक जो है वो कंसिस्टेंटली नहीं हो रहा होता है, जैसे ये थ्री नहीं है तो ये इनकन्सिस्टेंट हो गया, तो ये क्या होंगे पैरेलल होंगे।
ये नंबर लाइन पे कैसे ग्राफिकली कैसे शो होंगे? पैरेलल शो होंगे। तो इसी वजह से इसका डी ऑप्शन क्या हो जाता है? करेक्ट हो जाता है। एमसीक्यूज में क्या आपको फास्ट फास्ट करना होगा? अगर आप ग्राफ बनाने बैठ जाओगे, उसे उस तरीके से सॉल्व करने लग जाओगे तो बेकार है, टाइम वेस्ट होगा आपका। सिंपली इस तरीके से सोचो कि थ्री और थ्री इक्वल है और ये डिफरेंट आ रहा है, मतलब ये लाइंस क्या होंगी? पैरेलल होगी, ये इनकंसिस्टेंट है, ठीक है, एक दूसरे से ज्वाइन नहीं करेंगी, इंटरसेक्ट नहीं करेंगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर तक हम कर चुके हैं, इनकी फोटोज क्लिक करके मैं Telegram पर डाल दूंगी। अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर फाइव पर। ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव है the coordinates of two points are. अब आपको कोऑर्डिनेट्स दे रखे हैं जिसका सिक्स एंड जीरो है, and zero and minus eight है, ठीक है। मतलब ये आपके हो जाते हैं x one and x two, ये आपका हो जाता है वाई और ये वाई टू, ठीक है। The coordinates of the mid points the line segment joining them are, तो आपको ये बताने हैं मिड पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स बताने हैं लाइन सेगमेंट के कि दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे को ज्वाइन कर रहे होंगे। तो मतलब मिड पॉइंट, इनका मिड पॉइंट निकाल लो। वो कैसे निकालेंगे हम? मिड पॉइंट मतलब हम जब भी किसी का हाफ करते हैं तो हम क्या करते हैं, अपॉन टू कर लेते हैं। सेम इसी तरीके से आपको अपॉन टू कर लेना है, एक्स वन, ठीक है, plus x two upon two, इस तरीके से तो हम करते हैं। ऐसी y one plus y two upon two, ठीक है, करते हैं आगे। ये हो जाता है six plus zero upon two, तो सिंपली सिक्स अपॉन टू आ जाता है आपका। इसका आ जाता है आपका वाई का zero plus minus eight upon two, ठीक है। चलिए इसका आ जाता है आपका माइनस एट अपॉन टू, तो ये आपका कट के हो जाता है फोर और ये आपका कट के हो जाता है थ्री, ठीक है। तो मतलब मिड पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या आ जाते हैं, थ्री और माइनस फोर। ऑप्शन देख लीजिए, थ्री एंड माइनस फोर, तो आपका बी ऑप्शन क्या हो जाता है, करेक्ट हो जाता है, ठीक है। बहुत ही इजी क्वेश्चन था, मिड पॉइंट बताना। मिड पॉइंट्स का मतलब होता है हाफ कर लेना उस चीज़ को, ठीक है, इतना क्लियर है। आगे हम देखते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन। अब सिक्स्थ क्वेश्चन में क्या गिवन है कि इन फिगर, ये आपको फिगर गिवन है कि जिसके अंदर डी ई पैरेलल है किसके, बी सी के। ओके, ए ई आपको कितना गिवन है, one point eight centimetre. B D आपको कितना गिवन है, B D seven point two centimetre. C E, ये सी ई आपको कितना गिवन है, फाइव पॉइंट फोर सेंटीमीटर। अब आपको क्या बतानी है, लेंथ ऑफ ए डी, ये आपको क्या करना है, फाइंड आउट करना है। तो अब इसको कैसे फाइंड आउट कर सकते हो, देखो देखते हैं। सबसे पहले हमें क्या गिवन है कि डी ई जो है वो पैरेलल है किसके, बी सी के पैरेलल है, ठीक है। इस अकॉर्डिंग मैं एक चीज़ बोल सकती हूँ कि जब ये दोनों पैरेलल है तो एक थ्योरम आ जाती है, that is basic proportionality theorem.
याद होगी ये थ्योरम। ये थ्योरम क्या होती है? Line drawn parallel to one side, line जो ड्रॉ होगी from the one side of the triangle intersect the other two side the distinct point that divide the two side in the same ratio में क्या करनी है, दोनों डिवाइड करनी है। तो ये थ्योरम आपको इसमें लगानी है। वो थ्योरम क्या है कि ये वाली लाइन और ये वाली लाइन दोनों पैरेलल हैं, तो दैट मीन्स ये वाली साइड और ये वाली साइड भी क्या होगी, इक्वल होगी। ठीक है, तो मैं क्या लेती हूँ यहाँ पे ए डी और पॉन में चला जाएगा डी बी। ठीक है, इज इज इक्वल्स टू वो क्या हो जाएंगे, रेशियो में आ जाएंगी ये साइड की। ठीक है, A A is equals to E C. आपने थ्योरम पढ़ी है बहुत अच्छे से, मुझे डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, चलिए अब ए डी आपको गिवन नहीं है, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो जो जितने जितने सेंटीमीटर गिवन है वो हम यहाँ पे लिख देंगे। डी बी आपको कितना गिवन है, seven point two is equals to A E कितना गिवन है, वन पॉइंट एट, और ये कितना गिवन है, फाइव पॉइंट फोर। ठीक है, चलो इसे सॉल्व कर लेते हैं हम फटाफट से। ए डी निकाल देते हैं बाहर, इज इक्वल्स टू हम क्या करेंगे, seven point two into one, one point eight upon five point four is is equals to, अब इसको आप फटाफट से सॉल्व कर लो। इसे फटाफट से हम सॉल्व कर लेंगे तो मैं आपको आंसर बता देती हूँ। इसका आंसर आ जाता है टू पॉइंट फोर सेंटीमीटर। तो इस अकॉर्डिंग आपका बी ऑप्शन क्या हो जाता है, करेक्ट हो जाता है। ठीक है, इतना क्लियर है। सिक्स क्वेश्चन भी हमारा हो गया, बहुत ही इजी था। आपको ये वाली बी पी टी वाली ये थ्योरम जो है ये आपको लर्न करनी है। ठीक है, अच्छे से आपको पता होनी चाहिए। चलिए अब हम देखते हैं seventh question. Okay, seventh question हम देख रहे हैं, if sine A three upon four then the value of sec A is. Okay, trigonometry का क्वेश्चन आ गया है। ट्रिग्नोमेट्री में अब क्या है, हम एक चीज़ लिखते हैं, दैट इज मैं एक टेबल लिख रही हूँ, P B P H H B S C T. अब ये जो टेबल है इसका क्या मतलब है, बहुत से बच्चों को हो सकता है पता हो। एस का मतलब होता है साइन, सी का मतलब होता है कॉस और टी का मतलब होता है टैन। ठीक है, और ये आपका जो है ये अपॉन में चला जाता है। साइन का मतलब परपेंडिकुलर, पी मतलब परपेंडिकुलर, हाइपोटेनस एंड बेस। ठीक है, साइन में क्या चाहिए होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस चाहिए होता है। कॉस में क्या चाहिए होता है, B upon H, that is base upon hypotenuse. और टेन में हमारा होता है पी अपॉन बी, वो परपेंडिकुलर अपॉन बेस। ठीक है, इस तरीके से आप ये टेबल लर्न कर सकते हो। और अगर हमें कॉस, सेक और कॉट चाहिए हो तो हम क्या करेंगे, इसका उल्टा कर देंगे। साइन का उल्टा क्या हो गया, साइन का उल्टा आपका हो गया कॉसेक। ठीक है, कॉसेक का क्या मतलब है, ये दोनों उल्टे हो जाएंगे, that is hypotenuse upon perpendicular. ऐसे ही कॉस का उल्टा क्या हो जाता है, सेक हो जाता है, that is hypotenuse upon base. And tan का क्या हो जाता है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर, मतलब कॉट का, सॉरी। ठीक है, साइन का उल्टा होता है कॉसेक, कॉसेक और कॉस का मतलब होता है सैक उल्टा टेन का उल्टा होता है कॉट ठीक है, ये आपको लर्न कर लेना है। चलिए, इस क्वेश्चन पे आ जाते हैं वापस से। अब हम बात कर रहे हैं साइन ए की that is three upon four three upon four हमें क्या गिवन है? That is perpendicular upon hypotenuse given है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस और सेक ए की अगर मैं बात करती हूँ तो हमको क्या चाहिए? हाइपोटेनस अपॉन बेस चाहिए। क्या चाहिए? हाइपोटेनस अपॉन बेस ठीक है तो हमारा निकल आएगा। अब हमारे पास हाइपोटेनस तो है फोर लेकिन बेस नहीं है। तो बेस हमें फाइंड आउट करना है तो बाय क्या करेंगे? हम पाइथागोरस थ्योरम का इसके अंदर यूज़ करेंगे। पाइथागोरस थ्योरम ठीक है? ओके पाइथागोरस थ्योरम क्या है? हाइपोटेनस का square is equals to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर हाइपोटेनस हमें पता है दैट इज़ फोर का square is equals to perpendicular हमें पता है थ्री प्लस और बेस हमें क्या कर लेंगे? फाइंड आउट कर लेंगे। ठीक है, इसको हम सॉल्व करते हैं तो मैं यहाँ पे सॉल्व कर लेती हूँ। बी का square is is equals to four का स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर इसको फर्दर आप सॉल्व कर लोगे तो स्क्वायर भी हट जाएगा तो रूट में सेवन आपका आ जाएगा। इसको आप खुद सॉल्व कर लोगे, ठीक है? तो इसका आंसर के बेस क्या आ जाता है? रूट सेवन तो मतलब सेक ए में हमें क्या चाहिए? हाइपोटेनस हमें पता है दैट इज़ फोर और बी क्या हो गया? बेस हमारा जो अभी निकाला है दैट इज़ रूट सेवन तो ये आपका क्या आ जाता है? आंसर आ जाता है। ऑप्शंस में देखो फोर अपॉन रूट सेवन तो दैट मीन्स डी ऑप्शन क्या हो जाता है? आपका करेक्ट हो जाता है। आई होप आपको ये टेबल अच्छे से लर्न होगी। तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए फटाफट आप ये टेबल लिखो लर्न कर लो और एग्ज़ाम में जल्दी से लिख लो, जहाँ पे भी ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस आ जाए, जिससे आप आसानी से सॉल्व कर सको। ठीक है? इतना क्लियर है। पाइथो पाइथागोरस थ्योरम का ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है? इतना क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी का ही है। देखते हैं एट्थ क्वेश्चन ओके ये क्वेश्चन भी हमारा ट्रिग्नोमेट्री का ही है। इफ़ कॉस अल्फ़ा बीटा ये आपको पता है ये अल्फ़ा होता है और ये बीटा होता है is equals to zero and beta is thirty degree when sine alpha and beta minus is equals to ये किसके इक्वल होगा? देखो, सबसे पहले ओके, हमें गिवन है कि कॉस जो है वो alpha plus beta is equals to zero है, ठीक है? इज इक्वल्स टू क्या है? ज़ीरो तो दैट मीन्स ये इसका क्या मतलब होता है कि ये है ninety degree is equals to ninety degree that means alpha plus beta is equals to ninety degree ठीक है? अब हमें ये पता है कि बीटा जो है वो क्या है? थर्टी डिग्री है। तो alpha plus thirty is is equals to ninety तो हमारा अल्फ़ा निकल जाएगा that is ninety minus thirty तो कितना निकल गया हमारा? सिक्सटी डिग्री ठीक है? अब हमें साइन की हम बात कर रहे हैं तो तो ये हमें निकालना है that is alpha minus beta ठीक है? तो वो किसके इक्वल होगा, ये हमें बताना है। तो हमें अल्फ़ा भी पता है दैट इज़ सिक्सटी बीटा भी पता है थर्टी तो वही हम करेंगे इसके अंदर साइन सिक्सटी माइनस थर्टी कितना आ गया? साइन आपका आ जाता है थर्टी डिग्री ठीक है? तो थर्टी आपको पता है क्या है? बीटा है तो ये क्या आ जाता है आपका? साइन बीटा तो अब ऑप्शंस में देख सकते हो, आपका सी ऑप्शन क्या हो जाता है? करेक्ट हो जाता है। ठीक है? इतना क्लियर है? आई होप आपको ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस आते ही आते हैं। ठीक है? थोड़ा ट्रिकी भी होता है ट्रिग्नोमेट्री का, ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है अगर आपको एक बार ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस अच्छे से समझ आ जाए तो। आई होप आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से क्लियर हो गया था ईजी थे दोनों एमसीक्यूज अब हम देखते हैं ninth question if figure P and Q are the points on the side A B and A C तो आपको पी एंड क्यू पॉइंट दिख रहा है जो कि ए बी और ए सी साइड पर है in the triangle A B C such that A P A P आपका है थ्री पॉइंट फाइव पी बी है आपका सेवन सेंटीमीटर ए क्यू है आपका थ्री सेंटीमीटर क्यू सी है आपका सिक्स सेंटीमीटर और पी क्यू पी क्यू वाली लाइन है आपकी four point five centimetre then the length of B C हमें इसकी लेंथ क्या करनी है? फाइंड आउट करनी है। वो कैसे हम कर सकते हैं? सेम वही हम थ्योरम का यूज़ करेंगे दैट इज़ बी पी टी ठीक है? बी पी टी थ्योरम का हम सबसे पहले यूज़ करते हैं। जब ये पैरेलल है, ये पैरेलल है तो हम इसको वैसे ही उसी तरीके से लिखेंगे। That is A P upon P B ठीक है? Is is equals to three point five ये हो जाता है आपका सेवन तो ये आपका आ जाएगा वन अपॉन टू सेम इसी तरीके से इस साइड का भी करेंगे A Q upon Q C is is equals to three और अपॉन में सिक्स तो ये आपका वन अपॉन टू ही आ जाता है। ठीक है? इतना क्लियर हो रहा है। आगे हम देख लेते हैं। अब ये चीज़ और ये चीज़ दोनों हो गई हैं। ठीक है? तो इसका मतलब क्या हो जाता है कि ए पी ए पी जो है upon P B is equals to A Q और क्यू सी ये दोनों क्या हो जाते हैं? इक्वल हो जाते हैं। अब हम क्या करेंगे? कन्वर्स करेंगे किसका? बीपीटी थ्योरम का। ठीक है? तो मैं लिख देती हूँ by converse of B P T ठीक है? तो इसके अकॉर्डिंग है आपका क्यू पी जो है वो क्या है? पैरेलल है किसका? बी सी का। सॉरी सी बी का बोल दो, क्योंकि क्यू पी सी बी ठीक है? चलिए, अब हम क्या करेंगे? सिमिलैरिटी देखेंगे। किसके अंदर सिमिलैरिटी देखने में? ट्रायंगल ए क्यू पी और ए सी बी इस वाला छोटा ट्रायंगल और ये पूरा बड़ा ट्रायंगल इन दोनों में सिमिलैरिटी देखेंगे तो in triangle A Q P and triangle A C B ठीक है? क्या क्या सिमिलैरिटीज हो रही हैं? एक तो कॉमन एंगल इसमें निकल के आएगा, वो कॉमन एंगल क्या है? दैट इज़ ए ठीक है? तो angle Q A P is equals to angle C A B C A B ठीक है? कॉमन एंगल ठीक है, आगे देखते हैं और क्या सिमिलैरिटी एक तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स भी तो निकलेगा हमारा ए क्यू पी और A C B angle A Q P and equals to angle A C B ठीक है, ये क्या हो जाते हैं? कॉरस्पॉन्डिंग हो जाते हैं। तो दोनों में क्या सिमिलैरिटी होगी? एंगल एंगल की होगी तो बाय ए ए सिमिलैरिटी ठीक है, इतना क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं इस क्वेश्चन में और क्या बोला गया है। सिमिलैरिटीज़ की बात हो चुकी है, सिमिलैरिटीज़ की बात हो चुकी है, तो अब हम वही चीज़ करने वाले हैं इसके अंदर, दोबारा से कन्वर्स करेंगे। ठीक है, तो अब हमारा क्या हो जाता है हमारे पास A Q upon A C, A Q upon A C इस ट्रायंगल का ले रहे हैं is equals to A P upon A B. ठीक है, सॉरी हम यहाँ पे ना कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स लेंगे, तो मैंने क्या क्या लिया है ए क्यू और ए सी। ठीक है, और यहाँ की कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स हो गई पी क्यू और हमारा हो जाता है बी सी, पी क्यू और B C, corresponding sides of the similar triangle are proportion. हम इसी इन दोनों ही ट्रायंगल्स की बात कर रहे हैं। ठीक है, आगे देखते हैं ए क्यू अपॉन ए सी, आपका ए सी जो है उसमें क्या क्या आ रहा है, ए क्यू और क्यू सी आ रहा है आपका। ठीक है, तो मैं लिख देती हूँ A Q plus Q C is equals to, अब हम बात करते हैं पी क्यू की और बी सी की जो कि सेम रहेंगे, that is P Q upon P C. ठीक है, अब हम जल्दी जल्दी वैल्यूज पुट कर देते हैं। इसमें वैल्यू ए क्यू की, ए क्यू की वैल्यू है three upon three plus six, इसकी और इसकी करेंगे, is equals to P Q की क्या है four point five upon B C हमारे पास है नहीं, तो इससे क्या करेगा बी सी की वैल्यू हमारे पास निकल आएगी, लेंथ निकल आएगी, तो वही हम करेंगे, that is B C is equals to B C is is equals to, ये आपका क्या हो जाता है, ये आपका कट हो जाएगा, that is six seven eight nine, तो ये नाइन अपॉन थ्री हो जाएगा ना, तो ये थ्री से ऐसे कट हो जाएगा, तो ऊपर क्या आ जाएगा वन अपॉन थ्री हो जाएगा। ठीक है, तो फोर पॉइंट फाइव को इंटू करेंगे हम थ्री से, तो बी सी की लेंथ हमारी निकल आई that is thirteen point five centimetre. ठीक है, थर्टीन पॉइंट फाइव, देखो बी ऑप्शन आपका क्या हो जाता है, करेक्ट हो जाता है। आप देख सकते हो बी ऑप्शन क्या है, करेक्ट है। ज़्यादा कुछ नहीं है, बी बी डी थ्योरम पता होनी चाहिए, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपने कर रखी होगी तो ये क्वेश्चन आपको क्लियर होगा। ठीक है, एमसीक्यू था, थोड़ा सा बड़ा था। अब हम करेंगे tenth question. A B C D is a trapezium in which A B is parallel to D C. अब आपको ये फिगर दिख रही है, इसमें क्या है, ए बी जो है वो पैरेलल है किसके, डी सी की। ठीक है, तो डी सी आपको थ्री ए बी दे रखा है, मतलब डी सी जो है वो थ्री ए बी का है। ठीक है, if the diagonals intersect each other at point O, दोनों डायगोनल्स जो है वो इंटरसेक्ट कर रहे हैं ओ पे, तो हमें क्या बताना है, ए ओ और ओ सी का क्या कर बताना है रेशियो, इन दोनों का क्या बताना है, रेशियो बताना है। तो देखो हम कैसे निकाल सकते हैं, सेम सबसे पहले हमें सिमिलैरिटीज देखनी होंगी, ठीक है? हम कौन कौन सा इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं? एक तो ये वाला कर सकते हैं ए ओ बी ट्रायंगल और हम ट्रायंगल सी ओ डी बी इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। ये दोनों यूज़ करेंगे और इसके अंदर सिमिलैरिटीज निकालेंगे, फिर कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स देखेंगे टू सिमिलर ट्रायंगल्स की, उस अकॉर्डिंग हम क्या निकाल सकते हैं रेशियो निकाल सकते हैं, ठीक है? जैसे हमने ये वाला क्वेश्चन किया था ना अपॉन में करके साइड्स को, उसी तरीके से हमें इसे भी सॉल्व करना है। तो देखते हैं कैसे ऐसे हम करेंगे। तो इसके अंदर हमें ये पता है कि ए बी जो है वो पैरेलल है किसके, डी सी के, ठीक है? तो हम बात करते हैं in triangle A O B and triangle C O D C O D ठीक है? तो इसके अंदर कौन कौन सी सिमिलैरिटीज हो गई? सबसे पहले सिमिलैरिटी हो गई vertically opposite angles A O B and C O D ये दोनों क्या हो गए? Vertically opposite angles A O B is equals to angle C O D vertically opposite angles आप एग्जाम में पूरा लिख के आना V O B V O A मत लिख के आ जाना, ठीक है? आगे देखते हैं हम। ए बी ओ ठीक है, और सी डी ओ क्या बन जाते हैं ये? ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स ये वाला एंगल और ये वाला क्या बन जाते हैं? ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स तो angle A B O is equals to angle C D O angle C D O क्या बन जाते हैं? ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स ठीक है, इतना क्लियर है? तो दोनों ही एंगल्स हो जाते हैं, तो by A A similarity criteria, ठीक है, तो ये हमने निकाल लिया। दोनों ट्रायंगल्स में क्या हो गई? सिमिलैरिटीज हो चुकी है। अब इन्हीं दोनों ट्रायंगल्स के अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे? कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स देखेंगे इन दोनों सिमिलर ट्रायंगल्स की, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले हम लिखेंगे ए ओ अपॉन सी ओ, ये वाली साइड्स लिखेंगे सबसे पहले A O upon C O equals to ये वाला लाइन लेंगे हम O B and O D, O B and O D. अब बच जाता है ए बी और सी डी, ए बी और सी डी, ये क्या हो जाते हैं हमारे कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स, ठीक है। आगे देखते हैं, इसके आगे हम क्या कर सकते हैं। अब आपको एक चीज़ पता है कि डी सी जो है वो क्या है, थ्री ए बी है। डी सी क्या है, थ्री ए बी है। तो मैं यहाँ डी सी की जगह क्या लिख सकती हूँ, थ्री ए बी लिख सकती हूँ, ठीक है। तो अब मैं क्या लेने वाली हूँ, A O upon C O Is equals to A B upon three A B. ठीक है, इतना क्लियर हो चुका है। ओके, तो हम रेशियो निकाल सकते हैं इसका। ये रेशियो ए बी से ए बी कट गया तो आपका रेशियो क्या आ जाता है, ए अपॉन सी ओ का, that is one upon three. तो इन दोनों का रेशियो क्या हो जाता है, वन रेशियो थ्री। ऑप्शंस में देखो सी ऑप्शन क्या हो जाता है, करेक्ट हो जाता है। ठीक है, इतना क्लियर है। जो हमें चीज़ गिवन होती है उसके अकॉर्डिंग आप क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश किया करो। ठीक है, और आपको कुछ थ्योरम्स वगैरह ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए। ठीक है, अब हम देखते हैं eleventh question. Eleventh question circle chapter से है। देखते हैं, P Q is a chord of the circle with centre O and P T is a tangent. अब आपको ये सर्कल दिख रहा है, ठीक है, पी क्यू क्या है, एक chord of the circle, centre O आपको गिवन है, ये P T is a tangent है। If angle Q P T, ये आपको क्यू, क्यू पी टी मतलब ये वाला पूरा एंगल ये आपको 60 डिग्री गिवन है। ठीक है, तो एंगल पी आर क्यू ये वाला एंगल कितने का होगा ये हमें फाइंड आउट करना है। ये आपको कितना दे रखा है, 60 डिग्री दे रखा है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको क्या गिवन है कि एंगल क्यू पी टी ये आपको दे रखा है 60 डिग्री, ये चीज़ आपकी गिवन है। ठीक है, आगे देखते हैं क्यू पी टी और मैं आपका एक और टेंजेंट बना रही हूँ यहाँ पे, दैट इज टी डैश। ठीक है, अब हम क्या लेंगे, पूरा टेंजेंट लेने वाले हैं इसके अंदर। ये पूरा कितना एंगल हो गया, मतलब ये वाला पूरा और ये वाला, ये मिला के 180 डिग्री हो गया। तो हम क्या करने वाले हैं, आधा तो हमें दे रखा है 60, आधा हमें दे रखा है 60 और पूरा हमें पता है 180 होता है। तो उस अकॉर्डिंग हम यहाँ क्या लिख सकते हैं कि angle Q P T dash is is equals to ये क्यू पी टी ये वाला डैश वाला ये हमें फाइंड आउट करना है, is equals to 180 degree minus Q P T की वैल्यू दैट इज 60 डिग्री। इसकी जगह आप लिख दो एंगल क्यू पी टी। ठीक है, तो angle Q P T dash निकला हमारा 60 डिग्री, सॉरी 60 में से माइनस करेंगे दैट इज 120 डिग्री। ठीक है, ये हमारा कितना निकला 120 और ये आपका हो जाता है 60 डिग्री। ठीक है, ये हमें क्लियर हो चुका है। अब हम क्या कंसिडर करने वाले हैं इसके अंदर कि कॉर्ड पी क्यू और हमारा जो सर्कल है उसमें पी आर क्यू और क्यू पी टी ये क्या हो जाते हैं, alternate segments. Angles of all in alternate segments are equal. ठीक है, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ कि एंगल, एंगल हमारा क्या है, P R Q, P R Q जो हमें फाइंड आउट करना था is equals to Q P T dash, angle Q P T dash, ये दोनों इक्वल क्यू हो गए क्योंकि angles in the Alternate segments are equal, वो क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो इसी वजह से ये इक्वल हो गया। तो क्यू पी टी डैश हमने अभी निकाला, दैट इज 120 डिग्री। तो एंगल पी आर क्यू भी क्या हो जाता है आपका 120 डिग्री। ऑप्शंस में देख सकते हो, ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाता है। ठीक है, इतना क्लियर है। मैंने क्या किया है यहाँ पे, ये वाला एंगल और एक ये वाला, ये क्या हो गए, ऑल्टरनेट हो, हो गए, ऑल्टरनेट सेगमेंट्स हो गए जो कि इक्वल होंगे, उसी अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे सॉल्व कर दिया। आई होप आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Okay, question number 12, length of the arc of sector angle that is 90 degree and radius is 14 degree. तो मेजर ऑफ आर्क, ठीक है, मेजर ऑफ आर्क ये आपका कितना हो जाता है 90 डिग्री आपको दे रखा है, और रेडियस आपको कितना दे रखा है, that is 14 centimetre of the circle. ठीक है, ओके, तो आपको पता है कि कोई आर्क होगी वो कितने की होगी, 90 डिग्री हमें गिवन है, चाहे तो 45 डिग्री भी की कभी किसी किसी क्वेश्चंस में गिवन होती है। अगर आपने क्वेश्चंस किए हो, प्रैक्टिस की हो, तो मेजर ऑफ आर्क आपको 45 भी गिवन होती है और डिफरेंट 60 भी गिवन होती है। ठीक है, तो इसमें क्या गिवन है हमें, 90 डिग्री गिवन है। तो अगर हमें लेंथ ऑफ आर्क हमें निकालनी हो, लेंथ ऑफ आर्क, तो क्या फॉर्मूला होता है हमारा, two pi R into three sixty degree, angle 360 degree. ठीक है, तो 2 पाई की वैल्यू क्या होती है, twenty two upon seven, radius आपको कितना गिवन है 14 इंटू एंगल आपको मेजर ऑफ आर्क दे रखा है दैट इज 90 डिग्री अपॉन 360। ठीक है, अब सिंपली इसे सॉल्व कर दो, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो अब इसको इंटू करो फोर्टी फोर, फोर्टी फोर टू ज़ा आपका हो जाएगा 88, तो आपका हो जाता है, इसे आप कट करोगे, जैसे 0 से 0 कट कर दिया आपने, तो टोटल इसका आंसर आ जाता है 22 सेंटीमीटर। इसे सॉल्व कर लो, आपको 22 सेंटीमीटर ही आंसर आएगा। दैट मीन्स आपका ए ऑप्शन जो है वो क्या हो जाता है, करेक्ट हो जाता है। इसमें आपका ए ऑप्शन क्या हो रहा है, करेक्ट हो रहा है। आई होप आपको ये चीज़ क्लियर हो रही होगी। ये क्वेश्चन बहुत ईजी था, लेंथ ऑफ आपका फॉर्मूला पता होना चाहिए, दोनों चीज़ आपके पास गिवन है, सिर्फ पुट करो और निकल जाएगा। ठीक है, एमसीक्यूज है तो हमें फास्ट फास्ट करना होगा। The total surface area of hemisphere of the radius is 14 centimetre is, तो इसमें टोटल सरफेस एरिया निकालना है हमें हेमिस्फीयर का। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है हमारा, that is 3 pi R square. ठीक है, रेडियस आपको गिवन है, पाई की वैल्यू हमें पता है, 3 से इंटू कर दो, सिंपल जल्दी से करते हैं, 3 into twenty two upon seven into radius आपको दे रखा है 14, इसे कट करो। ठीक है, तो टू ज़ा forty four, forty four into three, तो आपका आ जाएगा 1848 सेंटीमीटर स्क्वायर।
ये आंसर आपका आ जाता है। That is total surface area of hemisphere. Options देख लीजिए, इसमें वन एट फोर एट यही वाला है। ये ऑप्शन क्या हो जाता है आपका, करेक्ट हो जाता है। ठीक है जी, इतना क्लियर है, आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा। अब ये आपका लास्ट क्वेश्चन बचता है, दैट इज फोर्टीन, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। So if U one is is equals to X one minus twenty upon ten, ठीक है, E F I U one thirty आपको दे रखा है, तो ये आप क्वेश्चन आप देख सकते हो, दैट इज हमें मीन निकालना है, तो उसका फॉर्मूला आपको पता है। सबसे पहले ये वाली चीज़ हमें जो गिवन है that is U one is equals to X one, formula क्या होता है इसका, प्लस में होता है ए अपॉन में होता है एच, ये आपको गिवन है, तो ए आपको पता चल गया दैट इज ट्वेंटी और एच आपको पता चल गया दैट इज टेन। ठीक है, इसका मीन निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, is equals to A plus H into में चला जाएगा sigma F one U I upon sigma F I. ठीक है, तो ए कितना है आपका twenty plus ten into thirty, ये आपको गिवन है ना thirty and forty, thirty upon में चला जाएगा फोर्टी। ठीक है, इसे सॉल्व करोगे तो thirty into zero point seven five आएगा is equals to twenty seven point five, ये आपका आंसर आ जाएगा। तो इस अकॉर्डिंग आपका सी ऑप्शन क्या हो जाता है, करेक्ट हो जाता है। आई होप आपको ये फोर्टीन क्वेश्चन बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। आगे हम ये वाला सैम्पल पेपर कंप्लीट करेंगे, सेक्शन ए को भी कंप्लीट करेंगे और सेक्शन बी को भी नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching, bye bye.